हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel A to Z biology classes पर। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आप सभी की पढ़ाई भी अच्छे ढंग से चल रही होगी। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class eleventh biology NCERT chapter one में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि द्विपद नामकरण पद्धति क्या होती है या इसको द्विनामकरण पद्धति भी कहते हैं। तो देखिए द्विनामकरण पद्धति या द्विपद नामकरण पद्धति क्या होती है, तो जैसा कि आप लोगों को नाम से स्पष्ट है कि द्विनाम मतलब हर एक जीवधारी के नाम में कितने नाम होंगे, दो नाम होंगे। चलिए सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि ये जो हमारा द्विपद नामकरण पद्धति है इसको दिया किसने। तो सर्वप्रथम कैरोलस लिनियस जो है, जिनको कि वर्गीकरण का जनक कहा जाता है, इन्होंने ही सबसे पहले द्विपद नामकरण पद्धति प्रस्तुत की। यानी द्विनामकरण पद्धति किसने दी, तो सबसे पहले कैरोलस लिनियस ने ही द्विपद नामकरण पद्धति यानी कि द्विनामकरण पद्धति इन्होंने प्रस्तुत की। देखिए इसके लिए इन्होंने लैटिन भाषा के शब्दों का प्रयोग किया। ये जो द्विपद नामकरण पद्धति या द्विनामकरण पद्धति इन्होंने दी, इसमें इन्होंने लैटिन भाषा के शब्दों का प्रयोग किया है। इसके अलावा यदि कोई भाषा आ सकती है तो वो बीच में ग्रीक भाषा, लेकिन अधिकतर भाषा किसकी होती है, मुख्य भाषा जो होती है वो लैटिन भाषा होती है। देखिए इस व्यवस्था के अनुसार या इस नियम के अनुसार हम ये कह सकते हैं कि द्विनामकरण पद्धति का मतलब क्या है। तो इसका मतलब यह है कि प्रत्येक जीवधारी का जो है दोहरा नाम होता है, मतलब हर एक जीवधारी का नाम जो है दो नामों से मिलकर के बना होता है, अर्थात प्रत्येक जीव का नाम जो है दो नामों से मिलकर बना होता है, जिसमें पहला नाम जो है उसके जाति वंश को दर्शाता है यानी कि जीनस को दर्शाता है, और जो दूसरा नाम होता है वह उसके जाति को प्रकट करता है। जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, जैसे जो लायन होता है, लायन का जो हम बात करें, यदि लायन का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो क्या होता है, पैंथेरा लियो। तो लायन का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो कैसा, वो क्या होता है, पैंथेरा लियो। तो ये देखिए ये हो गया पैंथेरा लियो। अब आपको यहाँ पे एक चीज क्या ध्यान देखने को मिल रही है कि हमने क्या कहा कि कोई भी जीवधारी का नाम जो है दो नामों से मिलकर के बना होता है। तो जैसे यहाँ पे शेर का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो होता है पैंथेरा लियो। तो शेर का वैज्ञानिक नाम है पैंथेरा लियो, जिसमें कि दो शब्द है। पहला जो वर्ड हो, पहला जो वर्ड है यानी जो पहला नाम है, ये पहला नाम जो पैंथेरा है ये क्या है, ये शेर के वंश का नाम है। ये जो होता है ये शेर के वंश का नाम है, पैंथेरा जो है शेर के वंश का नाम होता है। वहीं जो लियो होता है यह किसकी, यह शेर के स्पीसीज का नाम है, यानी कि शेर के जाति, शेर के जाति का नाम होता है। तो हर एक जीवधारी का नाम दोहरा नाम होता है, मतलब हर एक जीवधारी का नाम दो नामों से मिलकर के बना होता है, जिसमें पहला नाम जो है उसके वंश को दर्शाता है और दूसरा नाम जो है उसके जाति को दर्शाता है। एक चीज यहाँ पे और आपको देखने को मिल रहा है कि जो वंशागत नाम होता है, मतलब जो वंश का नाम होता है, उसका स्टार्टिंग वर्ड हमेशा कैपिटल लेटर से ही स्टार्ट होता है। वही जो जातिगत नाम होता है यानी कि जो जाति का नाम होता है वो अंग्रेजी के स्मॉल लेटर से यानी कि छोटे अक्षरों से प्रारंभ होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दिया कि प्रत्येक जीवधारी का नाम दोहरा नाम होता है, मतलब दो नामों से मिलकर बना होता है, जिसमें पहला नाम उसके वंश को दर्शाता है और दूसरा नाम उसके जाति को प्रकट करता है। और जो वंशागत नाम होता है, मतलब जो वंश का नाम होता है, उसके प्रथम अक्षर जो है वह अंग्रेजी के बड़े अक्षर से यानी कि कैपिटल लेटर से शुरू लिखा जाता है। और जो जो जातिगत नाम होता है यानी कि जो जाति का नाम होता है वो हमेशा अंग्रेजी के छोटे अक्षरों से शुरू होता है तथा दोनों नाम जो है उनको तिरछे अक्षरों में लिखा जाता है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है क्योंकि इसके बिना आपका पूरा अधूरा है। यदि आप ये नियम अप्लाई नहीं करेंगे तो आपका वैज्ञानिक नाम गलत माना जाएगा। जैसे देखिए वैज्ञानिक नाम यहाँ पे, जैसे मटर का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, पाइसम सटाइवम। पाइसम सटाइवम में आप देख सकते हैं कि जो पाइसम है यानी जो वंश का नाम है, पहला नाम तो जाहिर सी बात है वंश का नाम होता है, तो पाइसम में जो पहला वर्ड है वो कैपिटल लेटर है पी, और जो सटाइवम जो कि स्पीसीज होती है मटर की, इसका स्टार्टिंग वर्ड क्या है, स्मॉल लेटर। तो मतलब जो वंशागत नाम होता है वो अंग्रेजी के कैपिटल लेटर से प्रारंभ होता है, वहीं जो जातिगत नाम होता है यानी जो जाति का नाम होता है वो अंग्रेजी के स्मॉल लेटर से प्रारंभ होता है। इसके अलावा आप प्याज का भी देख सकते हैं वैज्ञानिक नाम क्या होता है, एलियम सेपा होता है। इसके अलावा शेर का तो हमने आपको एग्जाम्पल दे ही दिया कि पैंथेरा लियो होता है, जिसमें पैंथेरा जो है वो शेर के वंश का नाम है और लियो जो है शेर की स्पीसीज का नाम है। यानी यहाँ पे आपको एक चीज और भी ध्यान में देखने को मिल रही है कि जो कोई भी वैज्ञानिक नाम है वो हमेशा तिरछे अक्षरों से लिखा जाता है। देखिए जैसे कि आपको यहाँ पे हर एक जो है वैज्ञानिक नाम हल्का आपको तिरछा दिखेगा, यदि आप इसको पूरे अक्षरों को सीधा यदि लिख देते हैं लाइन में तो वो आपका गलत माना जाएगा। इसलिए वैज्ञानिक नाम आपको याद रखना है कि हमेशा तिरछे अक्षरों में लिखा जाता है। तो यहाँ पे द्विनामकरण जो पद्धति है या द्विपद नामकरण पद्धति है, इस ये आपको समझ में आ गई होगी। इसमें क्या होता है कि किसी भी जीवधारी का नाम दो नामों से मिलकर के बना होता है, जिसमें से पहला नाम जो है जीवधारी के वंश को दर्शाता है और दूसरा नाम जो है उसकी जाति को दर्शाता है। और दोनों नाम जो है हमेशा तिरछे अक्षरों से लिखे जाते हैं, चाहे वो वंश का नाम हो चाहे वो स्पीसीज का नाम हो। वंश का नाम हमेशा याद रखना है आपको कि अंग्रेजी के कैपिटल लेटर से लिखा जाता है और जो जातिगत नाम होता है वो अंग्रेजी के स्मॉल लेटर से स्टार्ट होता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।